हलो दोस्तों कैसे हो आप सब? काफी लंबे अर्से बाद आखिरकार मिर्जापुर का दूसरा सीजन आने ही वाला है लगबग सारे वेब सीरीज लबर्स को इसका बेसबरी से इंतिजार है सबके इंतिजार बस खतम ही होने वाले हैं क्योंकि मिर्जापुर का दूसरा सीजन आज अमेजन प्राइम पर रिलीज कर दिया जाएगा। सीरीज देखने से पहले कुछ बाते मैं आपको बतायता हूँ जो आपके अंदर सीरीज देखने के उत्साह को दुगना कर देंगी। आज हम याँ आपको ऐसे तीन पॉइंट्स के बारे में बताने वाले हैं जो सीरीज को एक्साइटिंग और दमदार बनाती है। सबसे पहले बात कर रहते हैं रिलीज टाइम के बारे में सीरीज को एमेजन प्राइम वीडियो पर आज रात 10 बजे रिलीज कर दिया जाएगा। अगर आपके बास आमेजन प्राइम वीडियो का सब्सक्रिप्सन है तो आप इसे 10 बजे के बाद फ्री में डाउनूट कर सकते हैं तो चलिए अब उन तीन पॉइंट्स पिर आते हैं जो सीरीज को दमदार बनाने वाले हैं सीरीज के दूसरे सीजन में सबकुछ डबल होने वाला है चाये वो खून खराबा हो या फिर रोमान्स और इसकी जलक हम पहले ही ट्रेलर में देख चुके हैं इस बार तीन लोग एक दूसरे से मिरजापुर के लिए लड़ेंगे और सबसे बड़े मुसीबत मौंगे हमारे ग लिएते प्लेश क्रेंगी सीरिज के दूसरे बागमें थ्रिपाठी खंदान में भी क्लेश देखने को मिलेगा यसा कि हमने पहले सिजन में धेखा था कि बिना त्रीपाठी ने इभी बंदूग उठा लिया है, अब यह देखना हुगяться अगे के पर है कौन, बिना के जरूरतों को पूरा कौन כरեगा हमने पहले सीजन में ही देखा था कि बिना की नजर मुन्ना भायापर है और अब ये देखना काफी इंट्रेस्टिंग होगा कि तिर पाठी खांदार में आखिर होता क्या है सिरीज का तीसरा मुख्य पहल हुए सिरीज में नए और संदारा स्टार कास्ट की इंट्री कई नए कलाकार सिरीज में नए किरदार में दिख सकते हैं शीरीज में विजय बर्मा के इंट्री होनी वाली है जो बिहार के बाहु बली नेता के रूप में नज़र आएंगे वो अपने अफिनेय से पहले ही कई सारी वेब सीरीज में अपनी छाप छोड़ चुके हैं सीरीज में दूसरी धमाकेदार इंट्री है इसा तलवार की सोर्सेज की माने तो वो मुन्ना भया की गल्फरेंड के रूप में नजर आएंगी आपको इस सीरीज से क्या उमीद है और आप इसके बारे में क्या सोचते हैं हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं मेजापुर सीजन टू का रिव्यू सबसे पहले हमारे ब्लोग स्ट्रिमिंग डूट कॉम पे आएगा आप उसे बिजिट करना न भूले और यहीं वीडियोज के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें मिलते हैं एक नए वीडियो में तब तक लिए टेक केर बैबाए